नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Arvind Kundara चैनल पर। rajasthan CET 12th level की हम लोग तैयारी कर रहे हैं। 22 से 24 अक्टूबर के बीच में आपकी जो एग्जाम है दोस्तों ये यहाँ पर होने वाली है। मॉडल पेपर नंबर 1 सॉल्व हम करेंगे दोस्तों, जो रामबाण क्वेश्चंस मैं आपको करवाने वाला हूं। आज की क्लास में अपने यहाँ पर दोस्तों 100 क्वेश्चन होने वाले हैं जो 22 अक्टूबर को सीधे के सीधे आपके पेपर में दोस्तों छप जाएंगे। तो चलिए शुरुआत करते हैं क्लास को। एक बार सभी साथी क्लास को शेयर कर देंगे अपने दोस्तों के साथ में। एक एक क्वेश्चन काफी महत्वपूर्ण, काफी शानदार और जानदार यहाँ पर दोस्तों आपका होने वाला है। दोस्तों पहला सवाल आप लोग के सामने ये रहा, क्वेश्चन नंबर फर्स्ट आपका कि निम्न में से किसका चुनाव अप्रत्यक्ष रूप से होता है दोस्तों। यहाँ पर सरपंच का, विधायक का, सांसद का या उपसरपंच का। अप्रत्यक्ष का मतलब है दोस्तों कि जनता प्रत्यक्ष रूप से यहाँ पर वोट नहीं देगी, ठीक है ना। ये यहाँ पर दोस्तों सरपंच और अन्य यहाँ पर जो पंच सदस्य हैं उनके सहमति से दोस्तों चुना जाता है। तो उप सरपंच अप्रत्यक्ष रूप से यहाँ पर चुनाव होगा। काफी बार एग्जाम में पूछा गया है। राजस्थान कर्मचारी चयन बोर्ड की जो एग्जाम है उसमें छपा हुआ सवाल है, जबकि सरपंच का जनता के द्वारा, विधायक का जनता के द्वारा और सांसद या एमपी का जनता के द्वारा प्रत्यक्ष रूप से यहाँ पर चुनाव दोस्तों होता है। तो काफी महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। क्वेश्चन नंबर 2 की बात करें कि राजस्थान की प्रथम महिला राज्यपाल, दोस्तों राजस्थान की प्रथम महिला राज्यपाल श्रीमती आपके कुशाल सिंह, आपके वसुंधरा राजे, श्रीमती प्रतिभा देवी सिंह पाटिल या ये सभी। बताइए दोस्तों आंसर करके। बहुत ही बेहतरीन सवाल। आपके सीईटी जो स्नातक वाला दोस्तों जो पेपर हुआ था आपके, उसमें पूछा गया सवाल है कि राजस्थान की पहली महिला दोस्तों राज्यपाल कौन बनी। तो यहां पर दोस्तों श्रीमती प्रतिभा देवी सिंह जो पाटिल हैं, ये राज्य की पहली महिला दोस्तों आपके राज्यपाल यहां पर बनती हैं, ठीक है ना। और देश की प्रथम महिला राष्ट्रपति अगर आपसे पूछे तो देश की प्रथम महिला राष्ट्रपति भी दोस्तों श्रीमती प्रतिभा देवी सिंह पाटिल बनती हैं। और इनसे एक और सवाल बनता है कि भैया राजस्थान की कौन सी राज्यपाल थी जिसने सबसे पहले यहाँ पर अपने पद पर रहते हुए त्यागपत्र दिया, तो देवी सिंह पाटिल यहाँ पर रही हैं। अगला क्वेश्चन है, राजस्थान की विधानसभा में सदस्य कितने हैं दोस्तों? तो राजस्थान की विधानसभा में यहाँ पर 200 जो है सदस्य आपके, मतलब कि विधानसभा सीटें कितनी है, 200 हैं दोस्तों, और 2026 तक ये रहेंगी, उसके बाद में परिसीमन हो जाएगा आपका, ठीक है ना। अगर आपसे पूछे पर साथियों लोकसभा सीट कितनी है अपने राजस्थान में, तो 25 है, और राज्यसभा सीट कितनी है दोस्तों, तो आपके 10 है। तो बेहतरीन सवाल है ये। अगला क्वेश्चन है, रंगनाथ जी का मंदिर प्यारे साथियों अपने यहाँ पर कहां पर है, राजस्थान के अंदर। तो रंगनाथ जी का मंदिर दोस्तों आपके कहां पर हो जाएगा, पुष्कर अजमेर में हो जाएगा। और पुष्कर अजमेर में दोस्तों आपका पुष्कर मेला लगता है, इसे कार्तिक मेला कहते हैं क्योंकि कार्तिक पूर्णिमा को आयोजित होता है। अगला क्वेश्चन, रुणेचा मेला किस लोक देवता से समर्पित है? काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट सवाल, very very most important question है। रुणेचा मेला प्यारे साथियों ये आपका तेजा जी का मेला है, हड़बू जी का मेला है, रामदेव जी का मेला है या बिग्गा जी का मेला है। तो रुणेचा का धनी किसे कहते हैं? बाबा रामदेव जी को। और बाबा रामदेव जी के दोस्तों यहाँ पर जो स्मृति है इसी के अवसर पर मेला लगता है। बाबा रामदेव जी का समाधि स्थल दोस्तों आपके रुणेचा ग्राम या रामदेवरा जिसे हम कहते हैं, रामदेवरा जैसलमेर, यहाँ पर परफेक्ट आंसर दोस्तों आपका आ जाएगा। अगला क्वेश्चन, गैर नृत्य किस त्योहार पर किया जाता है? पहली बात तो दोस्तों गैर, गवरी आपका हाथीमना युद्ध देवचक्री ये आपके भीलों के नृत्य हैं। आदिवासी दोस्तों आपके यहाँ पर जनजाति भीलों के नृत्य हैं। और भील जाति की यहाँ पर हम बात करें, जनजाति की बात करें तो यहाँ पर दोस्तों आपके होली के अवसर पर जो गैर नृत्य है दोस्तों किया जाता है। किस लोक देवता की फड़ सबसे प्राचीन है? दोस्तों सबसे प्राचीन और सबसे लंबी फड़ आपके यहाँ पर देवनारायण जी की है। देवनारायण जी की बात करें तो दोस्तों राजस्थान के प्रमुख लोक देवता देवनारायण जी को यहाँ पर गुर्जर समुदाय के जो लोग हैं वो अपना आराध्य देव मानते हैं प्यारे साथियों, और यहाँ पर भगवान विष्णु का अवतार इनको माना जाता है। दोस्तों देवनारायण जी की बात करें, इनकी जो फड़ है उस पर जंतर वाद्य यंत्र का प्रयोग किया जाता है। भोपे जब बजाते हैं इसको, अब बांसते हैं फड़ को तो जंतर वाद्य यंत्र का उपयोग करते हैं। इसके अलावा यहाँ पर जो भारत सरकार है उसने डाक टिकट भी जारी किया हुआ है। ब्लू पॉटरी का मुख्य केंद्र क्या है प्यारे साथियों? तो ब्लू के ब्लू पॉटरी जो है इसका मुख्य केंद्र आपका जयपुर हो जाएगा। और ब्लू पॉटरी को यहाँ पर राम सिंह जो है आपके राम सिंह द्वितीय के द्वारा प्यारे साथियों ईरान पर्सिया से इसको लाया गया था। ब्लू पॉटरी जयपुर की प्रमुख है, मीनाकारी जयपुर की है, पाव जो आपके रजाई है ये भी दोस्तों आपके जयपुर की हो जाएगी, बंदेज कला ये सब कुछ आपके दोस्तों जयपुर की है। तो ऑप्शन ए यहाँ पर राइट आंसर है। कृपाल सिंह शेखावत का संबंध किससे आता है? तो ब्लू पॉटरी से आता है। अगला सवाल और बड़ा ही प्यारा, आंसर करते रहे दोस्तों, मीटर को खींचते रहे, बहुत ही प्यारे सवाल मैं आपको करवा रहा हूं, एक एक सवाल इंपॉर्टेंट है। पोथी खाना संग्रहालय कहां पर है प्यारे साथियों? तो पोथी खाना संग्रहालय आपका कहां पर हो जाएगा? यह आपका जयपुर में दोस्तों आपका हो जाएगा, ठीक है ना। राजस्थान के इतिहास का पितामह किसे कहते हैं? तो दोस्तों कर्नल जेम्स टोड को, जिन्हें घोड़े वाले बाबा कहते हैं, ये इंग्लैंड के ब्रिटेन के थे दोस्तों यहाँ पर। तो राजस्थान के इतिहास का पितामह कर्नल जेम्स टोड को कहा जाता है। राणा सांगा खानवा के युद्ध में किससे पराजित हुए? दोस्तों यहाँ पर एक तो युद्ध होता है खानवा का, एक तो खानवा का युद्ध होता है और एक जो आपका युद्ध होता है दोस्तों वो होता है आपका यहाँ पर बयाना का। दोस्तों बयाना का भी आपका 1527 में होता है और खानवा का भी 1527 में होता है। अच्छा बयाना में तो दोस्तों सांगा जीत जाता है और बाबर हार जाता है, ठीक है ना। और खानवा में यहाँ पर दोस्तों कौन जीतता है? तो खानवा में यहाँ पर दोस्तों बाबर आपका जीत जाता है, ठीक है ना। तो यहाँ पर दोस्तों, यहाँ पर दोस्तों आपका जो राइट आंसर है वो राइट आंसर क्या आ जाएगा पर साथियों? राइट आंसर आ जाएगा कि राणा सांगा खानवा के युद्ध में किससे पराजित होते हैं? तो बाबर से आपके दोस्तों पराजित हो जाते हैं। अलाउद्दीन ने किसे जीतकर उसका नाम खिरजाबाद रखा दोस्तों? तो अलाउद्दीन ने प्यारे साथियों यहाँ पर जो है आपके चित, चित्तौड़गढ़ जो दुर्ग है इसको जीत लिया था और चित्तौड़गढ़ दुर्ग जीतने के बाद में इसका नाम खिरजाबाद रख दिया था, जो अपने बेटे खिरज खा की दोस्तों याद में रखा था। तो यहाँ पर 1300 मतलब खिरज का इसका बेटे का नाम था और उसी के नाम के ऊपर ये दुर्ग का नाम रखा, ठीक है ना। 1303 में दोस्तों रावल रतन सिंह को पराजित किया था, रानी पद्मनी ने जोहर किया। 1303 में मेवाड़ का पहला साका होता है, तो राइट आंसर आपका बी आएगा। तराइन का प्रथम युद्ध दोस्तों ग्यारह सौ इक्यानवे में होता है मोहम्मद गोरी और पृथ्वीराज चौहान के बीच में, और तराइन का द्वितीय युद्ध ग्यारह सौ बानवे में होता है। तो यहाँ पर ग्यारह सौ इक्यानवे में मोहम्मद गोरी और पृथ्वीराज चौहान के बीच में तराइन का प्रथम युद्ध होता है, जिसमें आपका दोस्तों यहाँ पर पृथ्वीराज चौहान विजय होता है। अगला क्वेश्चन, तनोट देवी का मंदिर कहां पर है? काफी अल्टीमेट शानदार जानदार सवाल, एग्जाम में छपने वाला सवाल दोस्तों। यहाँ पर थार की वैष्णो देवी किसे कहते हैं आपसे पूछा जाएगा एग्जाम में।
थार की वैष्णो देवी प्यारे साथियों किसे कहते हैं? तो थार की वैष्णो देवी यहां पर कहते हैं तनोट माता को। जैसलमेर के अंदर दोस्तों तनोट माता का मंदिर है, याद रखना। राजस्थान का राज्य गीत कौन सा है दोस्तों? तो आपका केसरिया बालम आओनी पधारो मारे देश राजस्थान का राज्य गीत है। मांड गायन शैली से संबंधित है। एग्जाम में पूछा गया था आपके सीटी स्नातक में कि राजस्थान का राज्य गीत केसरिया बालम दोस्तों किससे संबंधित है? तो आपके यहां पर दोस्तों मांड गायन से यह आपका संबंधित हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, स्वामी दयानंद सरस्वती के मृत्यु या निर्वाण कहां पर हुआ था दोस्तों? तो यहां पर इनका परिनिर्वाण दोस्तों अजमेर में हुआ। कहां पर हुआ साथियों? अजमेर में। अजमेर में इन्होंने दोस्तों यहाँ पर वैदिक जो यंत्रालय है उसका यहाँ पर दोस्तों यहाँ पर स्थापना करी थी और स्वामी दयानंद सरस्वती आर्य समाज की स्थापना 1875 में करी। वेदों की ओर लोटो नारा दिया और उदयपुर में अठारह में परोपकारिणी सभा जो है इसकी भी स्थापना करी। काफी बार एग्जाम में पूछा जाता है। अगला सवाल, फटाफट आंसर करते रहो, मीटर को खींचते रहो, सेशन को लाइक और शेयर करते रहो। हौसलों के तरकश में कोशिश का वो तीर जिंदा रखो और हार जाओ चाहे जिंदगी में सब कुछ, वापस से जीतने की उम्मीद जिंदा रखो। अरबी फारसी शोध संस्थान की बात करें तो सत्रह में दोस्तों आपका आंसर आ जाएगा टोंक में है, है ना। आपके नवाबों की नगरी टोंक की कहते हैं, एकमात्र मुस्लिम रियासत टोंक के पैर साथियों। और इसके अलावा टोंक की बात करें, नमदे कहाँ के फेमस है? टोंक के फेमस है। सुनहरी कोटी कहां पर है? टोंक में आपके। ऊंट महोत्सव दोस्तों आपका बीकानेर में लगता है। एशिया की सबसे बड़ी ऊन मंडी बीकानेर में आपके सीईटी में पूछा गया था। और आपके दोस्तों उस्ता कला जो ऊंट से संबंधित है, ऊंट की खाल पर चित्रकारी होती है सोने की, उस्ता कला आपके बीकानेर से संबंधित है। वृद्ध राजस्थान के प्रधानमंत्री थे प्यारे साथियों, तो वृद्ध राजस्थान के प्रधानमंत्री हीरालाल शास्त्री थे आपके। जयपुर को यहाँ पर राजधानी बनाया गया था। 30 मार्च प्यारे साथियों उन्नीस सौ उनचास की बात है और 30 मार्च को यहाँ पर राजस्थान दिवस मनाया जाता है। और दोस्तों हीरालाल शास्त्री यहाँ पर राइट आंसर होगा। आ, एक ही आंदोलन का सूत्रपात किया, शुरू किया दोस्तों, कहां से शुरू किया? पहली बात तो एक ही आंदोलन से संबंधित है आपके मोतीलाल दोस्तों। मोतीलाल यहां पर दोस्तों जो आपके तेजावत है, मोतीलाल तेजावत का संबंध एक ही आंदोलन से आता है, 1921 से आता है दोस्तों। और इसकी शुरुआत कहां से होती है? तो मातृकुंडिया, और मातृकुंडिया दोस्तों आपके चित्तौड़गढ़ में है और मातृकुंडिया को राजस्थान का हरिद्वार कहते हैं, याद रखना। 21 सूत्रीय मांग पत्र मेवाड़ की पुकार का संबंध भी आपके मोतीलाल तेजावत से आता है। अच्छा, भीलों के गांव का मुखिया क्या कहलाता है? तो भीलों के गांव का मुखिया तो आपका दोस्तों यहां पर गमेती कहलाता है, ठीक है ना। आप लोग कमेंट करके बताओ कि गरासिया का जो मुखिया होता है, गरासिया जनजाति का मुखिया है, वो क्या कहलाता है। अच्छा, मीणाओं की बात करें तो मीणाओं का मुखिया दोस्तों यहाँ पर पटेल होता है। क्या होता है? पटेल होता है। अगला क्वेश्चन है, मूमल किस शैली का प्रमुख चित्र है? गजब क्वेश्चन, क्या बात है, हर सवाल इंपॉर्टेंट है। यहां से काफी क्वेश्चन आपके 22 से 24 अक्टूबर की 6 शिफ्ट के जो पेपर है, सीधे के सीधे यहां पर दोस्तों सवाल आपके बनने वाले हैं। सवाल नंबर 22 की बात करें जैसलमेरी दोस्तों, इसका राइट आंसर आएगा मूमल जैसलमेरी। आपके नारी सौंदर्य की बात की गई है। रावण हत्ता प्यारे साथियों, अगर हम रावण हत्ता की बात करें तो रावण हत्ता नौ तार होते हैं और एक प्रकार का तत्ववादी यंत्र है दोस्तों। रावण हत्ता कैसा वाद्य यंत्र है? आपका तत्ववादी यंत्र है। रावण हत्ता की बात करें प्यारे साथियों तो इसमें कटे हुए नारियल का यहाँ पर प्रयोग होता है। किसका प्रयोग होता है दोस्तों? तो कटे हुए नारियल का प्रयोग होता है। तो राइट आंसर क्या आ जाएगा? राइट आंसर दोस्तों आपके यहाँ पर रावण हत्ता जो है ये आपका तत्ववादी यंत्र है, ये इसका परफेक्ट आंसर प्यारे साथियों यहाँ पर आ जाएगा।
तो यहाँ पर तेईस में ऑप्शन बी हो जाएगा आपका तत्ववादी यंत्र, इसमें तार लगे हों और कितने तार हैं? नौ तार हैं। राजस्थान में नौकरशाह संगठन का प्रमुख कौन है दोस्तों? तो यहाँ पर याद रखना आपके मुख्य सचिव हैं, ठीक है ना। क्या हो जाएगा दोस्तों? आपका ऑप्शन डी जो मुख्य सचिव है, ये यहाँ पर परफेक्ट आंसर है, ये आपका गजब आंसर दोस्तों हो जाएगा। अच्छा, मुख्य सचिव की नियुक्ति कौन करता है दोस्तों? आपका मुख्यमंत्री करता है। और इसके अलावा आपसे एग्जाम में पूछा जाएगा, क्या पूछा जाएगा प्यारे साथियों? आपसे एग्जाम में पूछा जाएगा कि जो मुख्य सचिव है वर्तमान में कौन है, तो आपके सुधांश पंत है, याद रखना। अगला क्वेश्चन, राजस्थान में सर्वाधिक जल विद्युत किस योजना से प्राप्त होता है दोस्तों? तो यहाँ पर जल विद्युत की बात करें प्यारे साथियों तो आपके जो राइट आंसर आएगा वो आएगा व्यास परियोजना। कौन सी दोस्तों? आपके व्यास परियोजना यहाँ पर आंसर आ जाएगा। राज्य की राज्य की दोस्तों कार्यपालिका शक्ति किसमें निहित होती है? राज्यपाल में। किसमें निहित होती है दोस्तों? राज्यपाल में आपकी राज्य की कार्यपालिका शक्ति जो है वो निहित होती है। लेकिन अगर प्रमुख रूप से देखें हम लोग दोस्तों तो ये आपके मुख्यमंत्री में होती है। अगला क्वेश्चन देखो, आपके सुमेलित करना है दोस्तों, बड़ा ही प्यारा सवाल है, बड़ा ही प्यारा शानदार और जानदार क्वेश्चन है। कैसे दोस्तों? शानदार और जानदार क्वेश्चन है, लल्लन टॉप सवाल है, अल्टीमेट क्वेश्चन है। देखो, हड़बू जी का जन्म कहां पर होता है आपसे पूछा गया, इनका मंदिर कहां पर है पूछा गया। मेहा जी, रामदेव जी, देवनारायण जी। देवनारायण जी का संबंध किससे आता है दोस्तों? आसिंद से आता है ना, आसिंद जो भीलवाड़ा है, तो देवनारायण जी का संबंध आसिंद भीलवाड़ा हो जाएगा। रामदेव जी का रुणेचा आपका रामदेवरा, मेहा जी का आपका बापणी गांव हो जाएगा, हड़बू जी का बैंगटी गांव फलोदी आपका दोस्तों। तो यहां पर एक दो तीन चार इसका राइट आंसर है। अब ददरेवा चूरू और गोगामेड़ी हनुमानगढ़ किस लोक देवता संबंधित है? आपके गोगा जी से। गोगा जी का जन्म तो ददरेवा चूरू में होता है। गोगा जी को जाहर पीर कहते हैं, सर्पों का देवता कहते हैं। और गोगामेड़ी जो आपका दोस्तों यहाँ पर जो मेला है वो कहां पर लगता है? तो गोगामेड़ी जो आपका मेला है प्यारे साथियों, यह आपका शीर्ष मेड़ी इसको कहते हैं और यह आपके हनुमानगढ़ में लगता है, याद रखना। तीर्थों का मामा तो दोस्तों आपका क्या है? पुष्कर, है ना। तीर्थों का मामा तो क्या है दोस्तों आपका पुष्कर है, लेकिन तीर्थों का भांजा किसे कहते हैं? तो यहाँ पर दोस्तों धौलपुर को। किसको प्यारे साथियों? धौलपुर को तीर्थों का भांजा कहा जाता है। किसको प्यारे साथियों? धौलपुर को तीर्थों का भांजा यहाँ पर हम लोग कहते हैं। किसको कहते हैं? धौलपुर को तीर्थों का भांजा दोस्तों कहा जाता है। अगला क्वेश्चन है, बसंत पंचमी का त्योहार किस महीने में आता है दोस्तों? बसंत पंचमी गजब सवाल है। बसंत पंचमी दोस्तों माता सरस्वती की पूजा की जाती है, जिन्हें हम विद्या की देवी कहते हैं, तो माघ महीने के अंदर दोस्तों आता है। राखड़ी नामक आभूषण, आभूषण से सवाल बनेंगे और एक एक सवाल इंपॉर्टेंट है। राखड़ी में क्या आ जाएगा दोस्तों आपका? सिर का आभूषण है। सिर का कौन कौन से आभूषण होते हैं आपका? मेहमंद है, आपके बोरला है, मांगटीका है, तिलक है। पार्वती नदी राजस्थान के किस जिले में मध्य प्रदेश से प्रवेश करती है? तो पार्वती जिले का दोस्तों जो प्रवेश होता है आपके पार्वती नदी का, ये बारह जिले से होता है। पर्वत नदी का संबंध बारह से है, काली सिंध का झालावाड़ से है और पार्वती बारह जिले से मध्य मध्य प्रदेश से उद्गम होता है और बारह जिले में दोस्तों प्रवेश करती है राजस्थान में। शेर गुरु शिखर के बाद में द्वितीय ऊंची चोटी आपके अरावली की, और शेर भी आपके सिरोही में है, आपके तो जरगा भी सिरोही में है, अचलगढ़ सिरोही में है और गुरु शिखर भी आपके सिरोही में है। शेर की जो ऊंचाई अगर आपसे पूछा जाए दोस्तों कि शेर चोटी जो है आपकी इसकी ऊंचाई कितनी है, तो शेर की जो ऊंचाई पंद्रह सौ सत्तानवे मीटर आपके दोस्तों यहाँ पर ऊंचाई हो जाएगी। तो ये बार बार एग्जाम में छपने वाले टपकने वाले सवाल और काफी गजब क्वेश्चन मैं आपको दोस्तों करवा रहा हूं।
किस झील को डेबर झील कहते हैं? काफी बार मैंने आपको बताया दोस्तों, यहां पर आंसर आएगा जयसमंद। साथियों जयसमंद झील को हम यहां पर डेबर झील कहते हैं। जयसमंद झील आपके वर्तमान सलूम्बर और पहले उदयपुर में थी। जयसमंद का संबंध दोस्तों गोमती नदी से आता है। कौन सी नदी से आता है? तो गोमती नदी से आता है। और इसके अलावा मेरे प्यारे साथियों यहाँ पर जयसमंद को हम डेबर झील कहते हैं। इस पर रामप्यारी टापू बना हुआ है, याद रखना। और भारत की सबसे बड़ी मीठे पानी की कृत्रिम झील आपके हो जाएगी। ग्रेनाइट सिटी किसे कहते हैं प्यारे साथियों? ग्रेनाइट सिटी हम लोग कहते हैं यहाँ पर दोस्तों जालोर को, ठीक है ना, याद रखना। आ, उत्तर प्रदेश की सीमा से राजस्थान के कितने जिले मिलते हैं दोस्तों? तो उत्तर प्रदेश की सीमा से राजस्थान के यहाँ पर दोस्तों आपके तीन जिले मिलते हैं, है ना। असंगत बताओ, चून आपके लूनी, जोजड़ी, माही, साबरमती, चंबल, बनास, बनास बेड़च। मतलब यहाँ पर आपको सहायक नदियां दे रखी हैं और जो गलत है कि माही की साबरमती नहीं है, माही की तो सोम और जाखम सहायक नदियां हैं। गंग नहर का उद्गम दोस्तों कहाँ से होता है आपका? तो गंग नहर दोस्तों राजस्थान की सबसे प्राचीन नहर है और सबसे पुरानी नहर है और सबसे पहली नहर है। और महाराजा गंगा सिंह ने इसका निर्माण करवाया 1927 में और राजस्थान का भागीरथी कहते हैं गंगा सिंह को, हुसैनी वाला से इसका उद्गम होता है। यहाँ पर दोस्तों सवाल नंबर उनतीस का आपको आंसर करना है। किसका दोस्तों? उनतीस का। एक तरफ खिलाड़ी है, एक तरफ खेल है। दिव्यकीर्ति सिंह का संबंध दोस्तों आपके घुड़सवारी से आता है, है ना, मैंने काफी बार करवाया आपको, ठीक है। आपके रवि बिश्नोई का संबंध दोस्तों आपके क्रिकेट से आता है। सुंदर सिंह गुर्जर का जो संबंध है वो किससे आएगा? तो एक में तीन है और दो में एक है, एक में तीन दो में एक आपका दोस्तों, एक में तीन दो में एक आपका ऑप्शन सी आ जाएगा, है ना। उनतालीस में आपका क्या आ जाएगा? ऑप्शन सी आ जाएगा। अब यहाँ पर दोस्तों जो आपका सुंदर सिंह गुर्जर है इसका संबंध तो आ जाएगा आपका यहाँ पर जेवलिन थ्रो से, और अवनी लेखरा का शूटिंग से, जिन्होंने पैरा ओलंपिक में वापस से पेरिस पैरा ओलंपिक में गोल्ड मेडल जीता है। राजस्थान के प्रथम महिला विधानसभा अध्यक्ष आपके दोस्तों सुमित्रा सिंह हो जाएगा। काफी गजब सवाल है। भारत के किस राज्य में सबसे पहले दक्षिण पश्चिमी मानसून प्रवेश करता है? तो यहां पर केरल से दोस्तों मानसून का प्रवेश होता है जून के महीने में, याद रखना। रेत का तीतर मिलता है दोस्तों, तो रेत का तीतर कहां पर मिलता है पर साथियों? आपके गजनेर अभ्यारण्य। और गजनेर कहां पर दोस्तों आपका? तो गजनेर यहां पर आपका हो जाएगा बीकानेर में, ठीक है ना। गजनेर आपका कहां पर हो जाएगा दोस्तों? तो गजनेर आपका बीकानेर में यहां पर हो जाएगा। इस बात को आप लोग ध्यान रखेंगे। अब मुगलों के द्वारा सर्वप्रथम टकसाल कहां पर विकसित स्थापित की गई थी? तो राजस्थान में मुगलों के द्वारा दोस्तों टकसाल जो आपके विकसित की गई थी आमेर में। फटाफट से आंसर करते रहो, समय कम है, आठ से नौ दिन आपके एग्जाम में बचे हुए हैं, एक एक दिन इंपॉर्टेंट है प्यारे साथियों। राजस्थान में सीमेंट का प्रथम कारखाना किस जिले में है दोस्तों? तो यहां पर आपके बूंदी लाखेरी में आपका सीमेंट का कारखाना है। हिंदुस्तान मशीन टूल्स स्थित है जयपुर में, कोटा में, अजमेर में, बीकानेर में। तो प्यारे साथियों पैंतालीस का आंसर आपका अजमेर, हिंदुस्तान मशीन टूल आपके अजमेर में है। राजस्थान का पहला रोपवे दोस्तों आपका सुंधा माता मंदिर पे है, जो आपके दो हज़ार छह में, कब दोस्तों आपके यहाँ पर दो हज़ार छह के अंदर दोस्तों ये बना था आपका, और ये सुंधा माता मंदिर जालोर में आपका राजस्थान का पहला रोपवे है। निम्न में से उर्वरक खनिज कौन सा है? तो सैंतालीस में जो राइट आंसर है, एक तो जिप्सम है, रॉक फास्फेट है, पायराइट है। तो यहां पर दोस्तों क्या हो जाएगा? यहां पर आपका दोस्तों उपरोक्त सभी इसका राइट आंसर हो जाएगा। तो उम्मीद करता हूं यहां तक एक एक सवाल आपके लल्लन टॉप है एग्जाम में छपने वाले दोस्तों, एग्जाम में छपने वाले टपकने वाले जो क्वेश्चंस हैं ये मैं आप, आपको करवा रहा हूं प्यारे साथियों। तो यहाँ पर अगर आपसे कोई पूछे कि भैया उर्वरक खनिज कौन सा है, तो जिप्सम भी है, और जिप्सम सर्वाधिक राजस्थान में आपके बीकानेर में दोस्तों। उसके अलावा रॉक फास्फेट है, रॉक फास्फेट के अलावा पायराइट है, उपरोक्त सभी आपका आ जाएगा। राजस्थान की दोस्तों कामधेनु किसे कहते हैं, तो यहाँ पर दोस्तों जो आपके राठी गाय है, राजस्थान की कामधेनु राठी गाय जो आपके बीकानेर, हनुमानगढ़, गंगानगर में दोस्तों आपका इसका वितरण है। और थार पारकर को मालानी कहते हैं दोस्तों आपके बाड़मेर, जैसलमेर यहाँ पर दोस्तों आपके है। गरीब की गाय दोस्तों बकरी को गरीब की गाय कहा जाता है, बड़ा प्यारा सवाल है। राजस्थान का दक्षिणतम बिंदु दोस्तों यहाँ पर राजस्थान का उत्तर और दक्षिण के बीच की जो दूरी है ये आपके यहाँ पर 826 है, और पूर्व से पश्चिम की दूरी आठ सौ उनहत्तर पर साथियों याद रखना है ना, आठ सौ उनहत्तर किलोमीटर में है ये। और राजस्थान का दक्षिणतम जो बिंदु कहा जाता है पर साथियों ये कहा जाता है बोरकुंड को, है ना, बोरकुंडा जो गांव है। बलवंत विलास के रचनाकार कौन है प्यारे साथियों? सूर्यमल मिश्रण है। सूर्यमल मिश्रण की और रचना एक तो वंश भास्कर है दोस्तों, एक तो वंश भास्कर है आपके, एक प्यारे साथियों यहाँ पर वीर सतसई, वीर सतसई भी इनकी रचना है, और इसके अलावा राम रंजाट भी इनकी रचना है, और बलवंत विलास भी इनकी रचना है। चंद्र बरदाई की रचना यहाँ पर दोस्तों पृथ्वीराज रासो, पृथ्वीराज रासो इनकी रचना है, ठीक है ना। इसके अलावा दोस्तों कर्नल जेम्स टोड की पुस्तक है एनाल्स एंटिक्विटीज ऑफ राजस्थान, और करणीदान दोस्तों यहाँ पर हो जाएगा। कर्नल जेम्स टोड ने किस ग्रंथ को 10 सहस्त्र घोड़ों का बल बताया कि इस ग्रंथ में तो प्यारे साथियों 10 सहस्त्र घोड़ों का बल है, क्या गजब सवाल है। तो बावन में राइट आंसर आएगा दोस्तों बैली किशन रुक्मणी ख्यात, वेरी वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट हो जाएगा। जगत शिरोमणि मंदिर राजस्थान में कहां पर स्थित है? तो दोस्तों ये आपके आमेर में है। यहाँ पर महाराजा मानसिंह की पत्नी का नाम दोस्तों कनकावती था, और उन्होंने दोस्तों अपने पुत्र जगत सिंह की याद में इसका निर्माण करवाया था। मेवाड़ के शासक एकलिंग जी को अपना इष्टदेव या दीवान मानते हैं दोस्तों, अपने आप को यहाँ पर अपने आप को जो है एकलिंग जी का दीवान मानते हैं। इनका मंदिर उदयपुर में है, और एकलिंग जी का जो मंदिर है दोस्तों यहाँ पर निर्माण करवाया था बप्पा रावल ने। काफी बार पूछा जाता है दोस्तों कि इसका निर्माण किसने करवाया एकलिंगनाथ जी मंदिर का, तो बप्पा रावल ने दोस्तों करवाया था। पुस्तक प्रकाश संग्रहालय कहां पर पैसा आती है? तो पचपन का आंसर बताओ बराबर से अजमेर आ जाएगा दोस्तों। ढोल नृत्य की बात करें दोस्तों, ढोल नृत्य की बात करें तो यहाँ पर ढोल नृत्य दोस्तों छप्पन में अगर हम देखें तो आपका जालोर का यहाँ पर ढोल नृत्य है, और जयनारायण व्यास ने इसका संरक्षण प्रदान किया था। पणिहारी नृत्य एक महिला प्रधान नृत्य है, ये किस किया जाता है दोस्तों आपके कालबेलियाओं के द्वारा। कालबेलिया दोस्तों है ना, पणिहारी, एक तो संकरिया पैसा साथियों, संकरिया, संकरिया, संकरिया के अलावा दोस्तों पणिहारी, और पणिहारी के अलावा दोस्तों आपका इंडोनी है ना, और बागड़ी, बांगड़ आपके बांगड़िया, ये नृत्य दोस्तों। कौन सा वाद्य यंत्र आपका घन वाद्य यंत्र दोस्तों? घन का मतलब होता है धातुओं से बना जो वाद्य यंत्र है प्यारे साथियों, घन वाद्य यंत्र है, जैसे मंजीरा है, झांझ है, करताल है, है ना। तो दो धातु आपस में टकरा के ध्वनि उत्पन्न करते हैं, ये धातुओं की विशेषता भी है और ये घन वाद्य यंत्र है। देवनारायण जी की फड़ में दोस्तों कौन सा वाद्य यंत्र का प्रयोग होता है? काफी गजब सवाल बार बार पूछा जाता है, जंतर इसका राइट आंसर आएगा। रक्षाबंधन का त्योहार किस महीने मनाते हैं दोस्तों? रक्षाबंधन के त्योहार को बोलते हैं नारियल पूर्णिमा। क्या बोलते हैं प्यारे साथियों? नारियल पूर्णिमा यहाँ पर बोला जाता है। तो राइट आंसर आ जाएगा यहाँ पर दोस्तों सावन के महीने में, ठीक है ना। सावन की पूर्णिमा को दोस्तों यहाँ पर जिसे नारियल पूर्णिमा कहते हैं, ये आपका त्योहार मनाया जाता है।
61 में प्यारे साथियों की विवाह के अवसर पर कन्या पक्ष द्वारा दूसरे दिन दिया जाने वाला सामूहिक भोज, इसको क्या बोलते हैं? तो यहाँ पर दोस्तों इसको भड़ार कहते हैं। क्या कहते हैं? भड़ार कहते हैं। हालरी नामक आभूषण पहना जाता है, हालरी प्यारे साथियों, तो हालरी नामक आभूषण गले में, हालरो, हालरी आपका दोस्तों यहाँ पर जो ताबीज है, इसके अलावा चंपा कली है, है ना, ये सब आपके गले में। जाहर पीर दोस्तों किसे कहते हैं? तो यहाँ पर दोस्तों गोगा जी को जाहर पीर या मेरे पास साथियों सर्पों का यहाँ पर देवता कहते हैं। ऊंटों का देवता पाबू जी को कहते हैं और काला बाला का देवता तेजा जी को कहते हैं। अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के समय कोटा के महाराव थे प्यारे साथियों, कोटा के जो महाराव थे काफी गजब क्वेश्चन है आपके राम सिंह। कौन दोस्तों? राम सिंह। और कोटा का पॉलिटिकल एजेंट पूछे तो कर्नल बर्टन हो जाएगा, है ना। नैनूराम शर्मा, पंडित नैनूराम शर्मा का संबंध किस प्रजामंडल से आता है दोस्तों? कोटा बूंदी या हाड़ौती प्रजामंडल से आता है। अलाउद्दीन खिलजी ने चित्तौड़ अभियान के समय वहां का शासक कौन था प्यारे साथियों? तो यहाँ पर छियासठ में आएगा आंसर रतन सिंह था और तेरह सौ तीन में यहाँ पर साका होता है, रानी पद्मिनी जौहर करती है। कानरदेव कहाँ का शासक था दोस्तों? जालोर का। कानरदेव चौहान जालोर का शासक था और मेरे प्यारे साथियों यहाँ पर प्रतापी शासक था, ठीक है ना। और तेरह सौ ग्यारह में जब यहाँ पर दोस्तों अटैक होता है अलाउद्दीन खिलजी का, उस समय कानरदेव चौहान शासक था। और राजस्थान में किसान आंदोलन का जनक कौन है? केसरी सिंह बारहठ, जिन सॉरी यहां पर दोस्तों ध्यान दो, विजय सिंह पथिक इसका राइट आंसर आएगा। मेरे प्यारे साथियों ध्यान देना, माफी चाहूंगा, विजय सिंह पथिक इसका परफेक्ट आंसर है कि राजस्थान में किसान आंदोलन का जनक हो जाएगा विजय सिंह पथिक, काफी बार एग्जाम में पूछा गया है। आ, दोस्तों अगला सवाल आप लोग के सामने रहा, क्वेश्चन नंबर आपका सिक्सटी नाइन, किशनगढ़ चित्रकला शैली की बात करें, इसको प्रकाश में लाने का श्रेय किसको जाता है? तो यहाँ पर दोस्तों एरिक डिक्सन और फयाज अली। मेरे प्यारे साथियों काफी गजब सवाल है, फयाज अली और एरिक डिक्सन। कुछ ऐसा ही सवाल पूछा गया था सीईटी 2023 में कि भैया आप लोग बताओ कि यहाँ पर जो देवगढ़ चित्रकला शैली है उसको प्रकाश में लाने का श्रेय किसको जाता है? तो जो देवगढ़ चित्रकला शैली है इसको प्रकाश में लेकर आए थे दोस्तों आपके श्रीधर अंधारे। कौन प्यारे साथियों? श्रीधर अंधारे इसको यहाँ पर प्रकाश में लेकर आए थे, ठीक है ना। अगला क्वेश्चन देखो, साहिबराम नामक चित्रकार आदम का चित्र बनाते हैं। आदम का मतलब दोस्तों पोर्ट्रेट चित्र, और यहां पर पैसा जो पोर्ट्रेट चित्र है इसमें आपका आ जाएगा जयपुर शैली। क्या आ जाएगा दोस्तों? जयपुर शैली। तो साहिबराम नामक चित्रकार पोर्ट्रेट चित्र बनाते हैं आदम कद, जिसका संबंध जयपुर चित्रकला शैली से है। बूंदी चित्रकला शैली में दोस्तों राजस्थानी चित्रकला का आरंभिक रूप से देखने को मिलता है। बूंदी का मतलब पशु पक्षियों का चित्रण है प्यारे साथियों, और यहाँ पर असंगत है, मतलब तीन बातें ठीक है एक गलत है, तो सेवेंटी वन में आ जाएगा कि यहाँ पर चित्र मुमल, मुमल तो दोस्तों जैसलमेर का हो जाएगा, ये गलत है यहाँ पर। बाकी पशु पक्षियों का चित्रण बूंदी में है, आपके शैल भित्ति चित्र आपके बूंदी में है, और राजा उम्मेद सिंह का चित्रशाला भी बूंदी में है। दोस्तों आपके यहाँ पर उदयपुर में एक झील है पिछोला झील। मेरे पास साथियों पिछोला झील कहां पर है? उदयपुर में, और यहीं पर आपका जगनिवास जगमंदिर दोस्तों बना हुआ है, ठीक है ना। आ, कौन सी कृति दलपति विजय की है? दलपति विजय की दोस्तों जो रचना है 73 में जो प्यारे साथियों राइट आंसर है खुमाण रासो। क्या गजब क्वेश्चन है आपके दोस्तों, यहाँ पर खुमाण रासो किसकी रचना है? दलपत विजय की।
आ, किस नृत्य में एक मटके के कपास के बीज तेल में डालकर आग जलाकर महिलाएं नृत्य करती हैं? प्यारे साथियों इस नृत्य को हम बोलते हैं यहाँ पर क्या बोलते हैं दोस्तों, 74 में जो आंसर आएगा वो आ जाएगा आपका दोस्तों यहाँ पर चरी नृत्य। तो चरी नृत्य का संबंध दोस्तों किशनगढ़ से आता है। किशनगढ़ की महिलाएं दोस्तों आपके गुर्जर समाज की जो महिलाएं हैं वो इस नृत्य को करती हैं। और फलकूबाई दोस्तों इसकी प्रमुख नृत्यांगना है। काफी बार एग्जाम में पूछा गया कि फलकूबाई का संबंध किससे आता है, 2023 में पूछा गया था, आपके चरी नृत्य से आता है। यहाँ पर प्यारे साथियों संगत बताना है, अग्नि भरतपुर का नहीं है, गौरी गंगानगर का नहीं है, वालर धौलपुर का नहीं है, आप बिंदोरी झालावाड़ का यहाँ पर सही हो जाएगा। तो 75 में डी यहाँ पर सही है। आ, करमेती नामक महिला के पति को सर्प ने काट लिया था, वो सती हो गई थी, इनको सती माता के रूप में जानते हैं। और यहाँ पर प्यारे साथियों 76 की अगर हम बात करें तो नारायणी माता, नारायणी माता दोस्तों आपके अलवर में, अलवर में है नाई समाज की कुलदेवी दोस्तों, नाई समाज की कुलदेवी नारायणी माता अलवर। शीतला माता बच्चों की संरक्षिका देवी कहते हैं और इनसे संबंधित तथ्य सही नहीं है प्यारे साथियों। तो 77 का जो राइट आंसर आ जाएगा, इनका मंदिर हनुमानगढ़ में है, ये गलत बात है। इनका वाहन गदा है, दीपक मिट्टी की कटोरियां जलती हैं, खुमार इनके जो है आपके देव आ, आ, अपने इनके भक्त हैं। और शीतला माता चाकसू सील की डूंगरी आपके जो ग्रामीण जयपुर है उसमें स्थित है। अहीरवाटी राजस्थान के किस क्षेत्र की बोली है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, ऐसे सवाल आपके सीईटी में आते हैं, ये भी आ सकता है। तो आपके मेवाती भाषा की जो दोस्तों बोली है अहीरवाटी, मतलब मेवाती क्षेत्र में अलवर भरतपुर में बोली जाती है। राजस्थान उच्च न्यायालय की खंडपीठ जयपुर में पर साथियों और उच्च न्यायालय जोधपुर में। राजस्थान में देखो खंडपीठ पूछे तो क्या आएगा, जयपुर ही आएगा, याद रखना। हाँ, राजस्थान में सबसे बड़ा विधानसभा क्षेत्र कौन सा है साथियों, तो राजस्थान का सबसे बड़ा विधानसभा क्षेत्र आपका जैसलमेर हो जाएगा। कौन सा हो जाएगा दोस्तों, जैसलमेर हो जाएगा। जयपुर नगर की यहाँ पर स्थापना, जयपुर नगर की स्थापना कब होती है दोस्तों, तो सत्रह सौ, सत्रह सौ सत्ताईस में होती है। 18 नवंबर 1727 को सवाई जयसिंह के द्वारा दोस्तों जयपुर की स्थापना यहाँ पर प्यारे साथियों की जाती है। श्री पंत किसका प्राचीन नाम था दोस्तों आपके यहाँ पर, श्री पंत जो प्राचीन नाम था बयाना का। बयाना कहां पर दोस्तों, बयाना आपके भरतपुर में है, बयाना आपके भरतपुर में है। और यहाँ पर बयाना का ही प्राचीन नाम क्या था दोस्तों, आपके श्री पंत यहाँ पर हो जाएगा। राजस्थान का क्षेत्रफल भारत के संदर्भ में दोस्तों कितना प्रतिशत है यहाँ पर, तो 83 का जो राइट आंसर है 10.41 है। राजस्थान का टोटल एरिया कितना है, तीन लाख बयालीस हजार दो सौ उनतालीस और भारत का बत्तीस लाख सत्तासी हजार दो सौ तिरसठ आपके तिरसठ यहाँ पर, ठीक है ना। तो यहाँ पर दोस्तों 10.41% है। राजस्थान का प्रथम स्थान दोस्तों क्षेत्रफल की दृष्टि से पूरे भारत में। राज्य में सबसे ऊंची चोटी आपके दोस्तों यहाँ पर कौन सी, इनमें से, तो इनमें से दोस्तों आपके यहाँ पर दोस्तों सबसे ऊंची झील पूछी है, नक्की झील दोस्तों माउंट आबू में है, सिरोही में। राजस्थान के जिलों की जनसंख्या का आकार दृष्टि से अवरोही क्रम, क्या गजब क्वेश्चन है, लगा दो स्टार, छपेगा पेपर में। 85 में दोस्तों आपका आ जाएगा जोधपुर, अलवर, नागौर, उदयपुर। पूर्णतः राजस्थान में बहने वाली लंबी नदी दोस्तों आपके पूर्णतः राजस्थान में बनास है, इसको वर्णासा वन की आशा कहते हैं। खमनोर की पहाड़ियों से इसका उद्गम होता है। सर्वाधिक मात्रा में सतही जल वाली दोस्तों नदी कौन सी है, तो ये भी गजब क्वेश्चन है, चंबल आपका हो जाएगा, है ना। जीरो से छह वर्ग का लिंग अनुपात कितना है दोस्तों आपका आठ सौ अट्ठासी है, और वैसे नौ सौ अट्ठाईस यहाँ पर सामान्य लिंग अनुपात है। राठी गाय थार पारकर, थार पारकर का संबंध दोस्तों आपका देखो 89 में जो आंसर आपका डी आएगा, एक में दो मतलब राठी में बीकानेर है, है ना। थार पारकर में बाड़मेर है, गिर में आपका दोस्तों अजमेर है और कांकरेज में आपका दोस्तों यहाँ पर हो जाएगा जालोर। गिर को रेंडा या अजमेरा कहते हैं क्योंकि अजमेर की नस्ल है। राजस्थान में बाघ परियोजना सबसे पहले कहां पर शुरू हुई दोस्तों? रणथंभौर। आपके नाइनटीन, 1973 पर साथियों, 1973 में आपकी परियोजना शुरू होती है और राजस्थान का पहले नंबर का दोस्तों ये आपका राष्ट्रीय उद्यान है तो सवाई माधोपुर में। मिट्टी की क्षारीयता को दूर किया जाता है जिप्सम मिलाकर दोस्तों, है ना। अगर मिट्टी में क्षारीयता है तो जिप्सम मिलाकर दूर हो जाती है। काफी गजब क्वेश्चन है, एग्जाम में पूछा जाता है। हिंदुस्तान जिंक लिमिटेड का मुख्यालय कहां पर दोस्तों? तो ये आपका दोस्तों चित्तौड़गढ़ में है। कहां पर दोस्तों? चित्तौड़गढ़ में नहीं, आपका यहाँ पर उदयपुर में। यहाँ पर जिंक लिमिटेड पूछे तो क्या आएगा पर साथियों? उदयपुर यहाँ पर आ जाएगा। तो इसको ठीक कर लो, इसको ठीक कर लो, चित्तौड़गढ़ क्लिक मत करो, उदयपुर करो, है ना। उदयपुर यहाँ पर 92 में आंसर है। अगला सवाल मेरे प्यारे साथियों ध्यान दो यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चन, नीमला रायसेला कहां पर है जहां पर लोहा अयस्क निकाला जाता है? तो ये आपके दोस्तों दौसा जिले में। कहां पर दोस्तों? दौसा जिले में। खरीफ की फसल कौन सी है? देखो फसलों से सवाल बने आपके सीईटी में, तो खरीफ की फसल आपका दोस्तों उड़द है, मक्का है, बाजरा है। अब बीसवीं पशु गणना अनुसार प्रदेश में सर्वाधिक पशु धन घनत्व किस जिले में है? तो 95 का आंसर डूंगरपुर आएगा। आ, किस देवी की मूर्ति के ऊपरी हिस्से पर पंच देवी की प्रतिमाएं हैं? 96 में पर साथियों शीला देवी आएगा आपका, जो आपके आ, कहा जाता है सांगानेर को सांगो बाबो, जयपुर को हनुमान और आमेर की शीला देवी लायो राजा मान, राजा मान सिंह लेकर आए थे। मीणा जाति की बात करें प्यारे साथियों, किसकी बात करें? मीणा जाति की यहां पर बात करें। यहां पर दोस्तों मीणा जाति की अगर हम बात करें प्यारे साथियों, किसके लोक देवता झूठी कसम निकालते? तो यहां पर भूरिया बाबा की झूठी कसम निकालते मीणा। कीका किसके बचपन का नाम था दोस्तों यहाँ पर? तो कीका यहाँ पर दोस्तों महाराणा प्रताप के बचपन का नाम था दोस्तों कीका यहाँ पर, ठीक है ना। जुते हुए खेत के साक्ष्य कालीबंगा से मिले। कालीबंगा का संबंध दोस्तों आपके हनुमानगढ़ से आता है। कहां से आता है दोस्तों? आपके हनुमानगढ़ से आता है। और हनुमानगढ़ कहां पर है आपके दोस्तों? यहाँ पर घग्गर नदी के तट पर आपका हो जाएगा। मत्स्य संघ में शामिल रियासत जयपुर, अलवर, सॉरी आपके अलवर, करौली, भरतपुर और धौलपुर, है ना। धौलपुर और है तो टोटल चार यहाँ पर हैं। और ये आपके सौ सवाल दोस्तों यहाँ पर हो चुके हैं। तो ये सौ महत्वपूर्ण सवाल कम से कम टाइम में दोस्तों मैंने आपको करवा दिए हैं। एक एक सवाल काफी इंपॉर्टेंट है, इनमें से बहुत सारे सवाल आपको हूबहू बाईस से चौबीस अक्टूबर के दोस्तों पेपर में देखने को मिलेंगे। ये क्लास अगर आपको अच्छी लगी है तो इस पर टारगेट करते हैं पाँच सौ लाइक का। पाँच सौ लाइक होते ही अगली क्लास शानदार आपको मिलेगी। सेशन को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। शुक्रिया, धन्यवाद, thank you, thank you so much.